नमस्ते, नेचा स्किप्टी टीट चनल से मैं दू आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने आज के इस वीडियो में मैं नावजात से सु कब से पल्टी करना सुरू करता है यानि कि रोल ओवर करना किस महने से सुरू करता है और इसमें हम पायरेंट्स क्या कर सकते हैं ताकि उसे पल्टी करने में मदद हो सके इसी की विसे में जानेंगे तो चलिए सुरू करते हैं वीडियो वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप से एक रिक्वेस्ट है अगर वीडियो आपको हेलफू लगे तो प्लिस लाइका बटन जरू दबाईएगा और अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रही है और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लिस नीचे का लाल बटन दबागर कि आप मेरे नेचा स्कीप टी यूटीब चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और वेल आइकन दबा दिजिए जिससे की मेरे वीडियो की सारी अपडेट आपको मिलती रहे तो चलिए सुरू करते हैं वीडियो बच्चा तीन महले में या साढ़े तीन महने तक अपने गरदन को समालने लगता है यानि कि जब हम नवजाज सिसु को गोध में लेते हैं तो हमें कुछ इस तरह से उसके सिर के नीचे सहारा दे करके ही लेना होता है क्योंकि उनके सिर की जो मासपेसियां होती है वो बहुत ज़दा नाजुक होती है और अगर हमने उनके सिर के नीचे अपने हाथ को नहीं लगाया तो इससे उनके सिर की मास्पेसियों में लचक आ जाने की संभावना होती है तो नवजास सिसु को हम जब कभी भी लेते हैं तो इस तरह से उनके सिर के नीचे हाथ लगा कर खे लेते हैं बच्चा अपनी गर्दन तीन महना पूरा होते होते हैं ञए कि चाथे महने किसी हद तक अपनी गर्दन हदर हिलाने की ह montón सब्क्रादन के दोडना समाने लगता है बच्चा जब पल्टी खाने की तयारी में होता है तो आपको कुछ इस तरह से समझना है जैसे कि यहाँ पर मैं आपको एके करके पिक्चर देती जाती हूँ जैसे कि आपको समझने में आसानी होगी कि आप मेरा बच्चा पल्टी खाने की तयारी में है और आपको इस समय बच्चे की मदद करने चाहिए बच्चा पल्टी करने की तैयारी में है यानि की बच्चा रोल ओवर करना चाहता है आप करना सुरू करेगा इसे आप कुछ इन संकेतों से समझ सकती है कि बच्चा जो अपना सिर होता है वह स्वयम को जमिन से कुछ इस तरह से उठाने की कोशिस करता है जैसा कि यहाँ पर जो मैं आपको पिचर दे रही हूँ उसमें आपको बहुत आसानी से समझ में आएगा तो इस तरह से बच्चा अपने सिर को जमिन से उठाने की कोशिस करता है और थोड़ा हलका इस तरह से करता है और फिर यानि के राइट हैंड को कुछ इस तरह से उठा कर थोड़ा हलका ऐसे करता है या फिर लेप्ट हैंड को उठा करके थोड़ा हलका इस तरह से करता है और कभी-कभी आधा इस तरह से मुड़ जाता है पर वो पूरी तरह से पल्ट कर लेता है चुरुवागत की दिनों में ज्यादों तर बच्चे पेट से पीठ की बल पर पर पफा करते हैं गया शुरूकर देते हैं इसे это सेट की बलपर safe चले जाते हैं लेकिन द्वार fur करनी है अगर बच्चा इस तरह से पीट से पेट के बल चला गया है लेकिन वह पीट से पेट के बल नहीं आ पा रहा है उसमें असमर्थ है तो वहाँ पर आपको बच्चे को उठा लेना है और इस तरह से उसकी मदद करके उसे वापिस पीट के बल पर ले आना है आप एक बात तवस्त ध्यान आखिए कि जिस समय बच्चा पल्टी खाना सुरू करता है तो पहले पेट के बल से पीट के बल पर जाता है उसके बाद में 10 से 15 दिन का समय लगता है उसे पीट के बल से पेट के बल आने के लिए तो इतना गयब बीच में जरूर जाता है इसके लावाँ जो दूसरी बात ध्यान देने के लिए है वो यह कि जब बच्चा पल्टी खाना सुरू कर देता है उस समय आपको बच्चे को जैसे नीचे जो चटाई होती है उसे डाल देजिए और उसके उपर थोड़ा हल्का मोटा चदर डाल देजिए अगर आप चाहें तो जो पतला घद से पीट की बल आने के चकर में उसकी नाक को गरह न दब जाए क्यूंकि इससे बच्चे का दम घुड सकता है इसलिए ज्यादा तर कोशिस करिए कि आप सुरुवात के दिनों में तब तक जब तक कि हुआ पेट की बल से पीट की बल वापिस स्वयम नहोंने लगे क्यूंकि अगर बच्चा पेट की बल से पीट की बल पर आता है और पीट की बल से वापिस पेट की बल पर नहीं जा पाता है तो दिक्कत होती है लेकिन अगर बच्चा दोनों कर लेता है तो अगर उसकी नाक दब जाती है वह पीट की बल से पीट की बल पर चला जाएगा और अपनी सास को अच्छी तरह से ले पाएगा तो आपको ये एक साधानी रखनी है जिस समय बच्चा आपका पल्टी खाने लगता है दूसरे साधानी ये रखनी है कि आपको उस समय बच्चे को सोफा और बेड इन जगहों पर अकेले नहीं छोड़ना है कि बच्चा अगर रोल ओवर क कर सकती है तो ये कुछ साधानिया आपको अवस्य रखनी है और इसके अलावा बच्चे के आसपास जब आप उसे रोल ओवर करना सिखा रही है तो उसके आसपास कुछ खिलाओने इस तरह से रख देजिए जैसे कि मेरे पास मेरा बेटा बड़ा हो चुका है तो कोई खिला उने रख देती है और उसे जब बच्चा इस तरह से पल्टी लेता है थोड़ा सा आप उस खिलाने को सरकाती है तो वह पुरी तरह से पल्टी लेने में काफी उच्छता दिखाता है क्योंकि बच्चा जिसमें पल्टी लेना शुरू करता है तो उसे एक बात समझ में आती ह कि वह कुछ नया सिख गया है वह कुछ कर सकता है वह एक जगा से दूसरी जगा जाने में सच्छम हो चुका है तो इससे बच्चे में काफी उत्सुकता आती है और पारेंट्स को भी काफी उत्सुकता होती है कि बच्चे के अंदर उन्हें एक नया एक्टिविटी देखने को मिलता है उनका बच्चा कुछ अलग कर लेने में सच्छम हो चुका है और इससे एक बात ये भी साबित होती है कि बच्चे का जो सारीरिक और मानसिक विकास है वह अच्छी तरह से हो रहा है और जिस समय आप खिलोनों को इस तरह से थोड़ा से सरकाती है तो बच्चा धीरे- खिसकना भी शुरू करता है यानि कि जो बच्चे घुटने के बल पर चलते हैं वो सिखना भी शुरू कर देता है लेकिन जब बच्चा पहली बार पल्टी लेता है तब आपको थोड़ा यहां पर धैर रखना है कि आपको धीरे-धीरे उसको इस टेप लेने देना है नकि क्यान बच्चान के विचाएं कि और भी शपता है और घुटने को तरह किसी बारी से लिए सब कुछ लेकिन वह जो पल्टी लेने की प्रकरिया होती थी उसमें उसने छठा महिना लगा दिया उसे थोड़ा आला से आती थी जब पहले बार उसने पल्टी लिया तो हम सब अगर आपका बच्चा पाच्वे चट्वे महिने तक नहीं लगते हैं तो सब बच्चों की अपनी प्रवर्ती होती है कुछ बच्चे जल्दी करते हैं कुछ बच्चे देरी से करते हैं इसमें आपको दूसरों की बात सुनके नहीं चलना है फिलहाल इतना समझे लिए कि कुछ बच्चे चौथे महिने से कुछ पाच्वे और कुछ चट्वे महिने से सुरू करते हैं तो मैंने आपको बच्चे के पल्टी लेने से संबंधित जानकारी दी कि किस तरह से बच्चा पल्टी लेना सुरू करता है आपको संकेत देता है क्या-क्या मदद कर सकती है आप बच्चे को पल्टी लेने के लिए और क्या-क्या साधानी भरतनी है आपको जिस समय आपका बच्चा पल्टी लेने लगता है. उम्हेद करती हूँ मैने जो जानकारी आपको दी इस से आप अपने बच्चे को पल्टी लेने में काफी मदद कर सकेंगी, और साधानी भी रखेंगी. मेरे दोरह बताईगे जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लेस आप मेरे चनल को सब्सक्राइब करिए मेरे वीडियो को लाइक और शेयर किजिए धन्यवाद